कि दोस्तों नमस्कार मैं आपका दोस्त और होस्ट एड़ोगेट अमिद गुपता जैसे आप सब लोग जानते हैं कि मैं सिक्यूरिटीज लॉग को समझाने के लिए रेगुलर वीडियो और अपडेट्स डालता हूं यह मेरा एक प्रयास है ताकि हर सिटीजन ऑफ कंट्री श करें और उसे पूरे भारत भर्टमें शियर करें सेव लेकिन जैसे मैं हर बार गुझारिश करता हूं वही गुझारिश घुझारिश मैं आज कर नहीं फिर दुबारा से कि मेरा चैनल लाइक करें सबस्क्राइब करें और शेर आज का मेरा वीडियो है जस्ट लाएश के उसके section 9 की तरव मैं आपको लेके चलूँगा चहाँ पर stock exchanges को अपने bylaws बनाने का अधिकार दिया जैसे मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि stock exchanges के जो rules and regulations है ये statutory flavor के हैं अब ये statutory flavor आया कहां से यह आया मेरे पास exchanges के पास securities contract regulation act 1956 है उसके बाद 1992 में securities exchange board of इंडिया का एक्ट बनता है जहां पर investors का interest protect करा जाता है और विभिन circulars और विभिन नोटिफिकेशन जारी करे जाती है लेकिन हर circular और हर notification का जो essence है जो base है वो है to protect the interest of investors जब ही preamble of sebi भी क्या है हर investor की ताकत लेकिन sebi और exchanges जो अपने rules regulations notifications जारी करते हैं उनके अंदर जो essence है वो तब ही fulfill हो पाएगा जब investors भी उनहीं नियम का dedicatedly पालन करें अगर investors कुछ अपना gain या negligence के कारण उन regulations के को breach करते हैं या overlap करते हैं तो कहीं न कहीं वो essence जो है वो breach होता है तो investors को उसका जो right है और जो अधिकार है वो नहीं मिल पाता तो इसलिए आपको हर वो नियम का पालन करना है जो stock exchanges या जो सेवी ने आपके लिए बनाए हैं किसी भी तरीके का उसको bypass ना करें बागी किसी प्रकार की कोई समस्या हो कोई जानकारी आप लेना चाहे तो बे जिजक मुझे WhatsApp या message कर सकते हैं आप लोगों के पास मेरा मुबाइल नंबर है ही लेकिन मैं नए श्रोताओं के लिए नए दर्शकों के लिए दुबारा से अपना मुबाइल नंबर शेयर करता हूं मेरा मुबाइल नंबर है 9810-040-459 आपका दोस्त और होस्ट एड्वोकेट अमिद गुपता नमस्कार